जाल के अंदर जाल क्या ये है जी का माया जाल जी हाँ ये सवाल जो है वो उठ रहा है सेवी के आदेश के बाद जिसमें उन्होंने सुभाष चंद्र और पुनीद गोईंका को बार कर दिया है किसी भी लिस्टिक कंपनी में इंपोर्टन पोजिशन जो है होल करने से of comfort जारी किया था. Letter of comfort की जानकारी जो है management के कुछी लोगों को थी, यहां तक की Z Entertainment Enterprises के board को इसकी जानकारी नहीं थी. अब इस letter of comfort के basis पर Yes Bank ने साथ entities की देंदारी सेटल की. Z Entertainment Enterprises की 200 करोर की fixed deposit से देंदारी सेटल की. Letter of comfort जो है वो issue करने से पहले Z Entertainment Enterprises की board को नहीं inform किया गया नहीं consult किया गया. और Yes Bank और RBL Bank को letter of comfort जो है वो जारी की गई. तो अब देखते हैं कि कैसे fund की हेरा फेरी की गई और SEBI की जांच में अब तक क्या निकल कर आया है? SEBI ने समझाया है कि कंपनी का यह जो जाल है, जैसे कि हम देख सकते हैं, देखे कहां से यह शुरू हो रहा है और कहां तक यह जाके खतम हो रहा है? Z Entertainment Enterprises की company से ही सब जुरावा है. SEBI के interim order के अनुसार और उन्हों ने यह दिखाया है release में कि कैसे पैसे अलग-अलग company से move हो रहे हैं. तो यह company जो है या तो चंद्रा या गोइंका की परिवार की है SEBI के interim order के अनुसार या फिर यह जो है चंद्रा और गोइंका परिवार से या तो control हो रही है. अब interesting बात तो यह है कि पैसे सिर्फ book entries में के दिखाई दे रहे हैं असलियत में यह दिसीट्स नहीं दिखाई दे रहे सेभी को उनकी जांच में अब आपको बताएं कि सेभी का इस जो जांच है इसकी जांच का क्या असर हो सकता है जो है जी और सोनी के merger पर एक्सपर्स का मानना है कि financial fraud की जो allegation है इसे अंदेखी जो है नहीं कर सकते और जो है shareholders जो है अब वो merger पर सवाल उठा सकते हैं I would think it would take a very brave bench in the NCLT to say we're going to ignore all of this and just stick by the rule that the majority has approved and therefore we will not investigate any of this or we will not allow anyone to talk about anything else I think that would be a very brave decision I don't think an NCLT bench would be so brave they will have a challenge because their shareholders are going to be asking their board what diligence they did did they know all of this if they didn't know all of this then now that they know it do they still recommend that the merger continue